Dear Students, मैं अचली सारसवत, साइंस टीचर, केंडे विद्याले नमबच्चो, आगरा केंट. अपने लास्ट वीडियो में, रिविजन प्लान, टर्म टू साइंस बोर्ड एक्जाम के लिए, आपको मैंने अपने वीडियो में बताया कि किस तरीके से हम लास्ट टेन इयर्स के बोर्ड के पेपर, सी बीएसी के पेपर को सॉल्व करेंगे, कम्प्लीट एक्स्प्लेनेशन देने की कोशिश में करूंगी, और आपके रिविजन को ज़्यादा कन्विनियंट करने की, जिससे आपके लिए हल्फुल भी हो सकें और आप ज़्यादा कॉन्फिडेन्ट भी हो सकें, ठीक है, तो सबसे पहले हमने ये समझ लेना है कि कोई भी क्वेशन आपका छोड़ा नहीं गया है, डेली और आउटसाइड डेली, दोनों पेपर्स में से क्वेशन्स कंपाइल किये गए हैं, मार्किंग इस्कीम में जो ओरीजिनल सीबी असी के दिये हुए आंसर्स हैं, उनहीं को लिया गया है, ठीक है, तो हम वन बाइवन स्टार्ट करेंगे, आपको सभी चैप्टर्स का और सभी साल के क्वेशन्स के कम्प्लीट सॉल्यूशन यहां वित डिसकेशन मिलेंगे, सबसे पहले हम एवालुएशन इस्कीम को समझ लेते हैं कि एवालुएशन इस्कीम है क्या, देखिए आपका जो पेपर है, second term का, वो five आपकी जो units हैं, वो four units है, first, second, fourth and fifth, तो first unit में दो chapters है, chemical substances, nature and behavior में chapter four and five, chapter four है carbon and its compounds, और five है periodic classification of elements, दोनों को मिलाकर जो marks allot किये रहे हैं, वो है ten, second unit है world of living, chapter eight and nine, तो chapter eight है, आपका how do organisms reproduce and chapter nine है, फेरिडिटी and evolution, छीक है, यह 13 marks का है, effects of electric current, यह fourth unit है, chapter 12 and 13, chapter 12 है electricity और chapter 13 है magnetic effects of electric current, जिसको marks allot किये गए हैं, 12, इसके बाद है आपका fifth unit, natural resources, chapter 15, our environment, और इसको five marks allot किये गए हैं, अगर मैं आपसे बात करूँ, to world of living, bio के दो chapters और natural resources, यह दोनों ही chapters, यानि कि 13 marks और 15 marks, यानि कि bio में आपको maximum marks, 18 marks दिये जा रहे हैं, ठीक है, तो bio का वेटेज ज़्यादा है, लेकिन individually अगर हम chapters को देखें, तो almost equal equal five six five six marks allot हैं, ठीक है, internal assess, total जो आपका paper होगा, वो 40 marks का होगा, 10 marks, internal assessment के होएंगे, और total 50 होगा, जो board का pattern है, उसका sample question paper आ चुका है, और उस question paper का link भी मैं इसमें दे दूँगी, अगर आपने नहीं अभी तक उस video को देखा हो, तो उसको भी आप पोरा solve करिएगा मेरे साथ, अब हम यहाँ पर छोटी सी एक बात कर लेते हैं, यह इतना content, जिलन मैंने हर अपने वीडियो में add किया हुआ है, जिसे हर बार आपको यह ध्यान रहे कि इस chapter में क्या included है और क्या included नहीं है, सबसे पहले हम देख लेते हैं chapter 4, carbon and its compounds, इसमें page number 67 ते last तक है, लेकिन बीच में यह deleted portion है, यहाँ बात हम कर रहे हैं, deleted portion की, यहाँ 67 पेज तक last तक deleted है, लेकिन उसके बीच में आ रहा है homologa series, जो बहुत important है, और यह included है, इसी तरीके से chapter 9, heredity पर आते हैं, यहाँ page number 147 से last तक deleted है, ध्यान रखे, deleted portions हैंगे, chapter 13, magnetic effects of electric current, इसमें page number 236 से last तक deleted है, और जो chapters यहाँ mention नहीं हैं, वो complete आएंगे, ठीक है, so let's start with the revision of question paper of CBSE 2020, जो last board हुआ है, उसका paper हम करेंगे, और यहाँ periodic table इसलिए आपको दिखाई गए है कि जिससे बार बार जो questions आएंगे, वो आपको मैं यहाँ से बता सकूँ, देखिए, question के साथ यह भी लिखा गया है कि कितने number का question है, वन मार्क का, अब एक चीज़ मैं आपको और clear कर दूँ, जो अब simple question paper CBSE ने दिया है, उसमें वन मार्क के questions included directly वन मार्क के नहीं हैं, लेकिन जैसे 3 marks का question है, तो उसमें 3 questions हैं, वन मार्क के, या case study है, तो उसमें भी वन मार्क के हैं, तो इसलिए मैंने कोई भी question छोड़ा नहीं है आपके लिए, तो define electropositivity, first question ले लेते हैं, 2020 के ही हैं सारे, OD का मतलब है outside के लिए, ठीक है, तो what is electropositivity, अब यहां हम बास समझ लेते हैं कि electropositivity is the tendency of an element to lose electrons and form positive ions in a chemical reaction, reaction word यहां रहे गया, उसको लिख लिजे, ठीक है, आपको पता है कि matters जब react करते हैं, तो ionic bond बनाते हैं और electron donate करते हैं, यानि कि electron lose होता है, और जब भी electron lose होता है, तो positive charge आता है, तो इसको हम यह बन गया sodium ion, sodium, तो electropositivity क्या है, it's a property, और it's a tendency of an element to lose electrons and form positive ions, is it clear, जैसे sodium को थोड़ा और मैं elaborate कर देते हूं, sodium का atomic number होता है 11, इसका electronic configuration करें तो 281, यानि कि यह जो one electron है, यह donate होता है और ionic bond बनता है, next question ले लेते हैं, question number 2, the atomic radii of first group elements are given below, this question is also for one mark, outside Delhi का question है, group 1 में हम देखते हैं, sodium, potassium, rubidium and cesium, atomic radii दिया हुआ है, आपको 86, 231, 244 और 282, state the reason behind the observed trend in the above elements, ठीक है, यह देखिए, यहां आपको एक खास चीज दिखाई दे रहे है, sodium, potassium, rubidium, cesium, यहां से हम बार-बार में आपको periodic table बार-बार दिखाऊंगी, जिससे आपको आसानी से याद आ जाए, यह देखिए, sodium, potassium, rubidium, cesium, यह है आपका first group, और first group के elements हैं, और जो group number होता है, वो बताता है, कि उसकी valency क्या है, तो इनकी सबकी valency 1 है, जैसे मैंने sodium की अभी अभी बताई, lithium की अगर हम lithium की लें, तो lithium की valency, atomic number है 3, और उसकी valency होगी 2, 1, तो अब देखिए, हम नीचे की और आ रहे हैं, downward आ रहे हैं group में, और group में जो atomic radius है, वो बढ़ रहा है, तो क्या वज़े है, क्या वज़े है, इसको ऐसे समझे है, कि sodium नीचे जब हम आती हैं, और valency सेम रहती है, इसका मतलब क्या है, तो जो number of orbits हैं, वो increase करती है, answer देखिए, in a group as we move from top to bottom, देखिए, group में ऐसे चलेंगे, और period में ऐसे चलेंगे, ठीक है, top to bottom, the number of shells increases, यह चीज़ बहुत important है, पहले जैसे मैंने कहा lithium, lithium का electronic configuration है 3, तो यहाँ आपके first orbit में 2 electrons आ गए, एक को समझ लेते हैं, और इसमें आ गया 1, माल लीज़े sodium, sodium का है कितना, 11, तो first orbit में आ गए 2 electrons, second orbit में आ गए आपके 8 electrons, 8 electrons और third orbit में 2, 8, 1, फिर 1 electron आ गया, देखिए पहले orbit hydrogen में अगर हम जाएं, तो one orbit है, यह two orbits है, यह three orbits है, तो gradually orbit बढ़ रहे हैं, और जो radii है, वो radii क्या होती है, कि nucleus से last orbit तक के distance radii है, ठीक है न, तो gradually जब हम downward आते हैं, तो atomic radii increase होती है, I hope इसमझ में आ गया होगा आपको, question 3 ले लेते हैं, how does valency of element vary across a period, देखिए जब भी बात period की आई, तो आप मन बना लें, या वहीं पर pencil से निशान लगा लें, कि मुझे ऐसे बात करनी है, ठीक है, तो valency किस तरीके से vary करती है, देखिए, जब भी period में हम चलते हैं, तो valency of an element first increases and then decreases across a period, पहले बढ़ती है, फिर कम होती है, इसको देख लेते हैं, फिर से periodic table पर आईए, मैं हर question के साथ लगभग आपको periodic table की बात करूंगी, देखिए, lithium का atomic number है 3, 2, 1, बेरिलियम का है 4, तो 2, 2, इसकी valency 1 हुई, इसकी valency 2 हुई, अब बुरोन पर आजाए, 2, 5 है electronic atomic number and 2, 3, यानि कि 3 हो गई, carbon के 4 हो गई, valency lapron, valency भी अब 4 के बाद, covalent bonding 4 से शिरू हो गई, तो यहाँ पर valency हम करते जाएंगे, 7 को हम करेंगे, तो 2, 5, तो 8-5, 3, 8 का 2, 6, valency, 8-6, 2, 9, valency, valency क्या करेंगे, 2, 7, 8-7, 1, यानि कि यहाँ तक तो initially तो valency बढ़ रही है, 1, 2, 3, 4 और उसके बाद कम हो रही है, ठीक है, यहाँ 4 तक आ गई, और इसके बाद, 2, 5, यानि कि 3, 2, 1, 0, तो first, valency first increases and then it decreases, right? Question 4, 3 elements, X, Y and Z have atomic numbers 7, 8 and 9 respectively. Question 1 is, state their positions, group number and period number both in the modern periodic table. First को देख लेते हैं, X, Y, Z का electron configuration देखते हैं, यह देखिए, X का atomic number 7, उसे अगर हम distribute करें तो 2, 5, तो 2, 5 and Y का 8, 2, 6 and Z, 2, 7. Children, जो number of orbits हैं, अगर हम देखें तो यह इस तरीके से period की बात कर रहे हैं, तो यह 7, 8, 9 इस तरीके से चल रहा हैं, ठीक है? तो यह period है, और period में जो orbits होती हैं, वो same होती हैं, तो 3, X, Y, Z में सभी में 2 orbits हैं, यानि सभी का period हुआ 2. ठीक है, अब हम देख लेते हैं, valence electrons में difference, 5, 6, 7, तो इसका group हुआ 15, इसका 16 पर इसका 17, ठीक, अगला question देखते हैं, question B है, arrange these elements in the decreasing order of their atomic radii, atomic radii along the period, along the period atomic radii क्या होती है, decrease होती है, और यह चल रहा है, आपका X, Y, Z, तो जो atomic radii है, वो भी सबसे ज्यादा X की, उसके बाद Y की, उसके बाद Z की, question 3 देख लेते हैं, write the formula of the compound formed when X combines with Z, यह 3 marks का question है, तीन, अगर questions देए हैं, इसका मतलब 3 marks, का है, formula बनाना है हमें X और Z के बेच में, तो आपने 9th class में पढ़ा था, कि हम जो atom elements हैं, उनको लिख लेते हैं, पहले symbol लिख लेते हैं, यह हमारे symbol है X और Z, X की valency अगर हम देखें, तो X की valency 5, combining 5, valence electron, combining capacity होई उसके 3, हमने 3 लिख लिख लिया, और Z की अगर देखें, 2, 7, combining capacity होई 1, valency 1, और हम इनको क्या कर देते हैं, cross कर देते हैं, चीक है, तो 3, formula हमारा क्या बन जाएगा, X और Z 3, 1 लिखते नहीं हैं, तो formula बन गया X, Z 3, ठीक है, I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, अब हम ले लेते हैं, question number 5, study the data of the following three categories, A, B and C, ये देखने में लंबा चोड़ा लगेगा, कई बर क्या होता है, students बड़ा सा question देखकर, tabular form में देखकर, ये जादा descriptive देखकर, थोड़े हड़ड़ा जाते हैं, छोड़ देते हैं कि ये हम से नहीं होगा, जबकि वही question बहुत simple होता है, देखिए, ये categories हैं, A, B, C, name of the element दिया है, और atomic mass दिया है, question पढ़ते हैं कि question क्या कह रहा है, from the given three categories, A, B and C, pick the one which forms doverian triad, इसमें doverian triad क्या है, तो अगर हम देखें कि doverian triad का मतलब क्या है, कि ऐसे तीन elements का group, जिसमें पहले और तीसरे, यानि first और third के atomic masses का अगर average निकालें, तो जो average आएगा, वो middle element का होगा, अगर हम बात करें, lithium का 17 और potassium का 39, अगर इसका sum किया जाए, तो 39 और 7 हुआ, आपका 46, and 46 का mean निकालें, जो divided by 2, and that comes 23, तो यह हुआ A, यानि कि A हमारा, इन दोनों को अगर हम देखें, आप करके देख लीजेगा, तो यह beach का atomic mass नहीं आ रहा है, ठीके, करके देख लीजेए, इसको B को अगर देख लेते हैं, तो 74 और 14, यानि कि 88, और 88 का होता है 44, जबकि यह 31 आ रहा है, इसी तरीके से इसमें भी नहीं आ रहा है, तो from the given 3 categories A, B, C, pick the one which forms dovarian triad, तो कौन dovarian triad बना रहा है, A, group A, category A shows dovarian triad, right, question 2 ले लेते हैं, why did Mandelief placed elements of group category A, B and C in three different groups, Mandelief ने इनको तीन अलग-अलग groups में क्यों रखा, Mandelief arranged the elements in increasing order of atomic mass and grouped them as per similar chemical property, जो Mandelief table है बचो, वो आपको पता है कि किसकी basis पर है, increasing order of atomic mass, right, elements in A, B and C similar among themselves but have different chemical properties, ठीक है, अगला question ले लेते हैं, is Newland law of octave applicable to all the three categories, क्या Newland law तीनों categories के लिए applicable है, यह तो मैंने पहले ही आपको समझा दिया, no, क्यों नहीं है, क्योंकि जो middle element है, वो उसके उपर और नीचे वाले जो elements है, या उसके इर्दगेर्द जो elements है, उनके mass का average नहीं है, Newland law of octave is not applicable, because in the three categories, every eighth element will not show same property as first, also Newland octave's law is applicable only up to calcium, ठीक है, देखी, यहाँ हम बात कर लेते हैं, question, is Newland law of octave applicable to all, octave का मतलब है, eight, eight electrons है, कि एर्द वाला repeat हो रहा है, answer is, no, Newland law of octave is not applicable, because in the three categories, every eighth element, every eighth element, will not show same property as first, ठीक है, eighth element को property show करनी है, और वो possible नहीं हुआ, question six ले लेते हैं, define atomic size, give its unit of measurement, मैंने पहले भी आपको atomic size बताया, in the modern periodic table, ठीक है, पहले define atomic size ले लेते हैं, the distance from the center of nucleus, यह अभी मैंने पहले भी बताया था, the distance from center of nucleus, to outermost shell of an atom, is atomic radius, और अगला इसी का path है, question का, in the modern periodic table, what trend is observed, in the atomic radius in a group, and in the period, and why it is so, देखिए, फिर से इसको समझा लेते हैं, atomic size is measured in angstroms में, और इसकी value होती है, 1 angstrom is equal to 10 to the power minus 10 meters, अब देखिए, इस part को, यहां mention नहीं किया गया है, यहां मैं आपको फिर से समझाते हूं, in the modern periodic table, what trend is observed in the atomic radius in the group, जब बचो, हम period में चलेंगे, तो मैंने आपको बताया, कि atomic radius क्या होता है, decrease होता है, and जब हम group में चलते हैं, तो number of orbits भढ़ती जाती है, इसलिए यह हो जाता है, increases, ठीक है, is it clear, तो I hope, आपको यह चीज़ें clear हो गई होंगी है चैप्टर, 2020 में इतने ही questions थे, Delhi and outside Delhi के लिए, so children, आप करते रहें, अच्छे से revise करते रहें, मेरे साथ जोड़े रहें, और अगला topic, अगले questions का set, 2020 का एक दूसरे topic के साथ, तब तक के लिए, bye-bye, and फिर मिलते हैं,